गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए बड़े निर्णय के तौर पर यह कहा जा रहा था कि BJP के कई वरिष्ठ नेताओं ने तय किया है कि वो विधानसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे और उनमें सबसे बड़ा नाम माना जा रहा है पूर्व उप मुख्यमंत्री नितिन भाई पटेल का है। नितिन भाई पटेल के चुनाव ना लड़ने की वजह से mehsana, जहां से वो आते हैं, उसका क्या वहां पर BJP की परफॉर्मेंस कैसी रहेगी, उसके बारे में बात करने के लिए हमारे साथ मुकेश द्वारकादास भाई पटेल हैं, जिन्होंने BJP की तरफ से चुनाव लड़ेंगे उस वाली सीट से जहां से नितिन भाई पटेल दो बार चुनाव जीत चुके हैं। मुकेश भाई, आपका स्वागत है Aaj Tak से बातचीत करने में। ये बताएं कि क्या आपको लगता है कि नितिन भाई पटेल चुनाव जो नहीं लड़ेंगे उसका BJP के ऊपर बुरा असर पड़ेगा?
देखो, नितिन भाई पटेल जो हमारे यशस्वी उप मुख्यमंत्री और हमारे जिला के एक विकास पुरुष के नाम से जो जाने जाते हैं, उन्होंने स्वयं ही तय किया है कि मैं इस बार ये चुनाव नहीं लड़ूंगा।
पर कहा जा रहा था कहीं ना कहीं पार्टी के अंदर इस बात को लेकर नाराजगी है कि एक वरिष्ठ नेता जिन्होंने mehsana में काम किया BJP के लिए, लोगों के लिए, उनको टिकट नहीं दी जानी, तो इस बात को लेकर क्या?
नहीं, ऐसा नहीं है कि नाराज़गी का कोई मतलब ही नहीं है। ये पार्टी पार्लियामेंट्री बोर्ड का मतलब ये हो सकता है कि नए जो कार्यकर्ता है उनको थोड़ा चांस भी देना चाहिए। तो जो हमारे वरिष्ठ आगेवान है, जिन्होंने ये पार्टी बड़ी की है, तो उन्होंने ये सब तय किया है। गुजरात के सब जो भी हमारे नौ बड़े-बड़े नेता है, उन्हें स्वयं ही डिसाइड किया है।
हमने कई लोगों से बात की, पार्टी के कार्यकर्ताओं से, आम लोगों से, उनका कहना था कि नितिन भाई ने ज़मीनी स्तर पर काफ़ी काम किया है और अगर BJP जीतती है 2022 में तो वो प्रमुख दावेदार होते हैं मुख्यमंत्री के पद के लिए, इसीलिए उनको रेस से बाहर करने के लिए सारी खेल जो हुआ है वो हुआ है।
नहीं, नहीं, ऐसा, ऐसा एक है ही नहीं। माननीय हमारे जो उप मुख्यमंत्री साहब है वो BJP के जमीनी स्तर से बत्तीस साल उन्होंने सेवा की है।
ये बताएं कि कितनी ऐसी सीटें हैं mehsana में जिसमें नितिन भाई पटेल जो हैं उनका सिक्का जो है वो चलता है और जो लोग हैं, जो उम्मीदवार खड़े हो रहे हैं, वो नितिन भाई पटेल की वजह से जीतेंगे।
नितिन भाई पटेल का गुजरात में उप मुख्यमंत्री के नाम और विशेष रूप से जो उत्तर गुजरात है उनका नाम बहुत बड़ा है। और ऐसा नहीं है, मतलब साहब का उसका उन, उनका स्वयं ही विचारधारा ऐसा है कि छोटे-छोटे कार्यकर्ताओं को भी आगे आना चाहिए। पार्टी बहुत सालों तक चलाना है, अगर हम ऐसा दावा करेंगे तो कैसे मतलब छोटे जो कार्यकर्ता हो तो नहीं आ पाएंगे। तो उन्होंने स्वयं ही ऐसा निर्णय किया है कि मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा। एक छोटे कार्यकर्ताओं को, मेरे, मेरे जैसे कार्यकर्ता उन्होंने चांस जो दिया है, मैं साहब का बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने मेरे जैसे एक छोटे कार्यकर्ता।
आप भाजपा के सिटी प्रेसिडेंट हैं BJP यहाँ से mehsana से, आपको लगता है कि नितिन भाई पटेल के आशीर्वाद के बिना आप नहीं जीत सकते, ये मानेंगे आप कम से कम?
नहीं, ये तो सही है कि ये सही है कि नितिन भाई पटेल ने मेरा जो नाम प्रस्ताव किया है और पार्लियामेंट्री बोर्ड ने साहब पर विश्वास रखते हुए, हाँ,
ये सही है। जीतने के लिए उनका आशीर्वाद चाहिए आपको,
साहब के काम से ही हम जीतने वाले हैं।
उनके बिना नहीं जीत पाएंगे।
जीत के साहब का तो बहुत योगदान है, साहब मेरे गुरु जैसे हैं और साहब ने जो भी विकास के काम किए वो उनके काम जो किए हैं वो काम में ही से मुझे वोट मिलने वाले हैं।
उत्तर गुजरात में mehsana की छह सीटों में कहा जा रहा है कि नितिन भाई का अगर आशीर्वाद नहीं हुआ तो BJP की बुरी हालत हो जाएगी। तो आप मानेंगे खुद कि कम से कम नितिन भाई पटेल का आशीर्वाद होना जरूरी है यहाँ पर mehsana में?
नहीं, ऐसा मतलब नितिन भाई, नितिन भाई ऐसा आदमी नहीं है।
नहीं मानेंगे आप? आप कह रहे हैं नहीं है ये बात।
नहीं नहीं, नितिन भाई ऐसा आदमी ही नहीं है कि वो चैलेंज करते हैं कि भाई मेरे बिना ये नहीं करे। वो तो बहुत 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 बड़े दिल वाले आदमी है और मतलब उनका प्रतिष्ठित आदमी है, कार्यकर्ता जो है उनका कहना सब मानते भी है।
हाँ, नहीं, बट उनका आशीर्वाद है।
लेकिन साहब हमारे पार्टी के वरिष्ठ नेता होने के नाते सभी सात सीटों वो चाहते कि जिले के सात ही सात सीट जीत जाए।
पर वो चाहते हैं, पर आप इस बात से कहने से कतरा रहे हैं शायद कि वो उनके आशीर्वाद के बिना या संरक्षण के बिना पार्टी यहाँ पे कैसा जीत पाएगी कि नहीं जीत पाएगी।
नहीं, आशीर्वाद तो है ही ना साहब का, जरूरी भी है।
वो ज़रूरी भी है। ये बताएं कि आ, कई लोगों का ये कहना था कि नेतृत्व ने धोखा किया है उनके साथ, ऐसा व्यक्ति जिन्होंने इतना काम किया, क्योंकि वो इतना मुखर रहे हैं, मोरबी का हादसा हुआ, कई और मुद्दे हुए, इसलिए उसका सज़ा उनको दी गई, ऐसा कई लोगों का कहना था।
नहीं नहीं, मैं नहीं मानता हूँ ऐसा, ऐसा कुछ, ऐसा ये कुछ बनाई जैसी बातें है।
आपने भी सुनी होंगी ये बात।
बातें सुनी है, लेकिन मैं ऐसा जैसे मैं साहब के साथ दस साल से बिल्कुल परिचित हूँ, साहब का ऐसा नेचर ही नहीं है।
ये भी कहा जा रहा था कि रजनी भाई पटेल की टिकट काट कर उन्होंने अपने एक सहयोगी को टिकट दिलवाई है। ऐसी कई जो सीटें हैं, जैसे आपका यहाँ पे नाम कहा जा रहा था, तो अपने लोगों को उन्होंने एक तरह से फिट करने की कोशिश की है।
देखो, रजनी भाई का टिकट उन्होंने काटा ही नहीं है, ये पार्लियामेंट्री बोर्ड है, काटा है वो तो पार्लियामेंट्री बोर्ड का।
किसने काटा है? उनके कहने पे काटा है, ऐसा खुद जो वहाँ के प्रत्याशी हैं उन्होंने कहा कि मुझे नितिन भाई पटेल के कहने पे ही टिकट दी गई।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा है ही नहीं ना। नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा मैं नहीं मानता हूँ। मैं, मैं ऐसा मानता ही नहीं हूँ कि साहब किसी का आ, मतलब आ, ऐसा नेगेटिव सोच उन, उनके नेचर में है ही नहीं।
आपको लगता नहीं सर कि मुकेश भाई के जितनी टिकटें BJP ने अभी तक बांटी हैं, अगर सभी पहले के जो वरिष्ठ लोग हैं उन सभी की टिकट अगर काट दी जाएगी तो लोगों में, कार्यकर्ताओं में एक आक्रोश आ जाएगा और एक बैलेंस मेंटेन करना चाहिए था जिनमें युवाओं और अनुभवी नेताओं का मिश्रण होता, इसकी बजाय कि जो आप सारे के सारे अभी तक के अनुभवी नेताओं की जिनकी आपने टिकट काट दी है, क्या लगता है
देखो, ये पार्लियामेंट्री बोर्ड का डिसीजन रहता है हमारे।
आप उससे मेरे को लगता है कहीं ना कहीं सहमत नहीं है।
नहीं, सहमत नहीं है, मतलब ये हमारे वरिष्ठ नेताओं का जो पॉलिसी रहता है उन्होंने सब सोचा होगा।
आप कह रहे हैं उत्तर गुजरात में इतने पॉपुलर नेता हैं, फेमस हैं, तो कहीं ना कहीं अगर टिकट मिलती नितिन भाई पटेल को तो पार्टी को लीड कर सकते थे नॉर्थ,
वो तो हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट वो लीड कर सकते थे, उनको देना
आने वाले समय में मुख्यमंत्री भी बन सकते थे।
वो मतलब पार्टी चाहती तो वो बन सकते, वो कैपेबल है।
केपेबल है और पार्टी को चाहिए था कि वो उनको इस, क्योंकि पहली बार पिछली बार बन सकते थे, थोड़ा सा रह गया था।
नहीं, ऐसा हमारी मतलब पार्टी में ऐसा होता ही नहीं है कि थोड़ा रह जाता है या ऐसा होता है। पार्टी पार्लियामेंट्री
गुजरात की अगर बात की जाए, गुजरात के लोगों की बात की जाए, वेलफेयर की बात की जाए, तो नितिन भाई को बनना चाहिए था गुजरात के लोगों के लिए, वेलफेयर के लिए, mehsana के लिए।
देखो, मेरे एज पर माय ओपिनियन मैं चाहता था कि अगर साहब मुख्यमंत्री बनते तो वो दो बाईस में तो मतलब उनका जो एक्सपीरियंस जो है अभी विकास के और काफ़ी बत्तीस सालों से जो पार्टी में है तो उससे फर्क पड़ सकता था।
2022 में। एक आखिरी सवाल, आपके और नितिन भाई के रिश्ते ऐसे कहे जाते हैं जैसे गुरु शिष्य के रिश्ते होते हैं, तो अगर mehsana से आप चुनाव लड़ लेते और नितिन भाई कहीं और से लड़ लेते तो लगता कि कहीं ना कहीं आने वाले समय में ऐसा माहौल बन जाता कि आप कैबिनेट मंत्री और होते और वो मुख्यमंत्री होते।
नहीं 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 नहीं, नहीं ऐसा ऐसा गुरु शिष्य तो हर एक में रहता है, किसी मतलब प्रेरणा जिससे मिलती है वो हमारे मतलब गुरु ही रहते हैं। लेकिन आप जो बोल रहे हैं ऐसा तो होता ही नहीं कि हम मैं इधर से चुनाव लड़ूं और दूसरी जगह से अगर साहब चुनाव लड़ते और मैं कैबिनेट में, मैं ऐसा मैं नहीं मानता हूँ।
तो जिस तरह से <clears throat> mehsana की राजनीति का समीकरण बनता हुआ नजर आ रहा है वो बेहद रोचक हो चुका है, क्योंकि नितिन भाई की टिकट नहीं दिए जाने के बाद ये तय है कि यहाँ पर किस तरह से BJP के लिए परिणाम रहता है, ये देखना बेहद दिलचस्प होने वाला है। कैमरा पर्सन निखिल शर्मा और कामनी के साथ देव अंकुर वधावन, mehsana, Aaj Tak.